गूर्मनी शुटन्स, आइम मैंसर, संत मेरी, संत मेरी पब्लिक इसकोर मानार बसाल, ठीक है, आज हम इसमें कम्प्रिटर्वी क्लास 6 का, ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक्स जो है, ये AD पढ़ारे जा रहे, AD एक्सर और Windows जालो, यानि तीन टॉपिक है, इसके बारे में बताने जा रहे है, बीजले क्लास में, हमने कुछ टॉपिक के लिए क्लिया था, जिसमें, न्यू फिचर्स और Windows 10 क्लास में, इसका पार्टी पार्स हुआ है, ठीक है, तो इसमें हम कहा रहे जाने की, AD, AD is Windows 10 ब्राउजर, इसमें क्या करते है, यह हम लोग इंटर नेट पर, है ना, इंटर नेट पर किसी भी तरह के बेव को, किसी भी तरह के साइट को कह रहे सकते है, काफी सुरक्षित धंग से सर्च कर सकते है, ठीक है, यह हम इंटर नेट ड्राइगए बेव तरह के साइट रहे सकते है, इंटर नेटर नेट रहिटों एंटर रहेएंट रहेब बेव करते है, काफी सुरक्षित नेटर रहे यह मित्योंतर नेट, रहे जोड़ता है, सब इसमें आपको सो कड़ेगा नीचे जैसे ही सर्च करेंगे इसमें सो कड़ेगा तो से इसमें आप इसमें अपनी इच्छा मुसार कोई अगर आटिकल्स मनाया हैं तो इसमें आप सेव करके अविश के लिए सुरक्षी दूइदा लग सकते हैं और जब भी मुन करें आप इसको खोल के बढ़ सकते हैं यानी किसी भी समय आप इसका यूज कर सकते हैं अब नेक्स टॉपिक से आपका एक्शन सिंटर तो एक्शन सिंटर के जब आप बेपे ब्राविंग कर रह सुर्ण से रिलेटेट किसी में तरह के लोड हो एक है दिखाएगा तरह न तरह कि मालनी जी की विद्टो स्टेयन अपडेट हो गया करने के लिए धा यह किसी में तरह क्भी सिंटर रहर विद्टीटेशन यहां पे दिखाता है ठीक है और क्या करा है कि अगर आपका मुझनी जी की बेव पेज है अगर बेव पेज में किसी एप से रिलेटेड भी नूटिफिकर्शन है इसको भी आपको यहां पे शो करेगा दिखाएगा इसको आप खोल के उसके पसंबंद में प्रक खोल के इसको आपका नुटिफिकेशन है उसको आप खोल के उसके संबंद में बढ़ सकते जान सकते हैं कि आखिर क्या जी नूटिफिकेशन आया है है अब है क्विप एक्शन बटन आरे सेट और टाइस देट गीव एक्सेस टू फ्रिक्वेंटी यूजेश सेटिंग अड़ टास्क काने को की एक्शन बटन जो होता है यह क्या होता है यहां पर जाके आप उस नूटिफिकेशन के समध में जानकर और उसका सही खुण सकते हैं इसमें हम बुलुटूथ को भी उन कर सकते हैं या फिर कहले कि आपको इसे तरह का ब्राइट निक्स में पढ़ा सकते हैं है तरह करते हैं कि अगर आलीजी प्लाइट नोटेकर होता है इसी तरह बहुत सरह होते हैं कि यहीं एक्षन चेंट इसे को बहुत तरह का सिप्रेट्री की होता है तो इसका उसने भी टिस्पिया जाएगा साथ में रिमाइंडर ही यहां पर डिस्पिले होता है इसका इसका टाइमिंग सेट कर सकते हैं ठीक उसी समय आपको इसमें क्या होगा कि आपको मतलब इसमें क्या करेंगा कि आपको क्या करना है इस तरह का रिमाइंडर होता है ठीकर आगे है Windows Hello, Windows Hello is Microsoft's new in-house Biometric Security System for Windows 10, Windows Hello जो है ये Windows 10 का ठेना एक Biometric Security System होता है, है ना, ये latest आया है, इसमें कहता है, कि इसके मुझसे आप किसी भी डाटा को खोना है, बाद का फेस का इस्क्रिंग और स्कैन करके या आपके खंप इंप्रेशन को स्कैन करके, खिर और साथ हमें, आपके आईरिस से स्कैन करके भी आपका जो फाइल फोलडर है इसको खोल सकते हैं यानि काने कहांतलोब जब तक आपका अंगुठा या फिर आपका आईरिस स्कैनिंग यह सब नहीं होगा आप विंडोज का कोई दूसरा यूज ही नहीं कर सकता है यानि काने कहांतलोब यह सबसे ज्यादा सुरक्षित माना गया है बायोमेट्री जो सिस्कम है इस सबसे ज्यादा सुरक्षित होता है और इसको आसानी से आप क्रिये भी कर सकते हैं यानि अगर आप इस पर प्रोपर सेफ आप काम कर रहे हैं कोई काफी इंपोर्टेंस फाइल या रिकॉर्ड्स आप इसमें रखे हुए हैं तो आपके लिए ये विंडोज हैलो काफी सहाइक सीथ हो ठीक है तो बच्चों आज हमने एंग टोपिक पढ़ा एक्शन सेंटर विडोज हैलो और ये तीन टोपिक को जाना है अब हम नेक्स दिन जानेंगे क्रियेटिंग न्यू डेश्टॉप ठीक है तो आज का क्लास ये सुमाब होता है आज के लिए थैंक जाएंगे